अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome to my channel which is Nikhat Perween. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं फिर हाज़िर हो गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ जिसका नाम है Oreo ice cream. आप इसे Oreo कप आइसक्रीम भी कह सकते हैं और ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बन जाता है जो आपको घर में ही मिल जाएगी। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बगल में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। इस आइसक्रीम को बनाने के लिए हमें सबसे पहला इंग्रेडिएंट्स चाहिए Oreo biscuit. मैंने यहाँ पे दो पैकेट Oreo biscuit लिया है और फिर मैंने लिया है दूध। यहाँ पे मैंने दूध को बॉईल करके ठंडा कर लिया है और फिर हाफ़ कप ले लें आप। और नेक्स्ट हमें चाहिए होगा मिल्क पाउडर। तो मैंने यहाँ पे अमूल का मिल्क पाउडर लिया है वन टेबल स्पून। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। सबसे पहले आप एक बोल ले लें। बोल लेने के बाद हमें Oreo biscuit से क्रीम को अलग कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से इसको अलग कर रही हूँ क्रीम को बिस्किट से। तो बिल्कुल इसी तरह से आप भी अलग कर लें। हमें इस क्रीम को कहीं पर भी यूज़ नहीं करना, आप इसे बच्चों को दे दें। तो फिर अब नेक्स्ट प्रोसेस होगा। देखिए हमने यहाँ पे सारे बिस्किट्स को निकाल लिए हैं और क्रीम को अलग कर लिया है, बिस्किट्स को अलग। तो हम बिस्किट को क्या करेंगे, एक ब्लेंडर जार में अच्छे से मिक्सी में ब्लेंड कर देंगे इसको। तो अच्छे तरीके से ब्लेंड करने के बाद हम इसे पाउडर बना लेना है बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो देख सकते हैं आप बिल्कुल पाउडर जैसा बन गया है ये। हमें बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेना है इसका। अब हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर। तो यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है। अब हम इसे स्पून के हेल्प से एक दफ़ा मिला लेंगे अच्छे से इसको। पूरी मिलाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क। मिल्क हमें एक बार में पूरा नहीं देना है, हमें थोड़ा थोड़ा करके जितना ज़रूरत लगे उतना ही देना है। अब एक दफ़ा हम ब्लेंड कर लेंगे इसे। ब्लेंड करने के बाद तो देखिए हमारा कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसा हो गया है। तो हमें इतना थिक नहीं चाहिए। तो हमें इसमें क्या करना है कि जो दूध में हमने बचा के रखा था वो दूध हम इसमें ऐड कर लेंगे। और थोड़ा कंसिस्टेंसी पतला करने के लिए हमने दूध का ऐड किया है, पानी या फिर कुछ भी ऐड ना करें। तो बस इसे अच्छे से थोड़ा चम्मच से मिला लें और इसे वापस से हम एक बार ब्लेंड कर लेंगे। हमें कोई शुगर ऐड नहीं करना क्योंकि Oreo biscuit बहुत मीठा होता है। तो हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे कर लेंगे इस बोल में ट्रांसफ़र। तो देखिए यहाँ पे मैंने बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है इस बैटर को। इसमें ऐड करेंगे चॉकलेट। तो मैंने यहाँ पे चॉकलेट लिया है और लेकर के उसे अच्छे से मेल्ट कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून chocolate ऐड कर दूँगी और इसे अच्छे से एक मिक्स दूँगी। तो देखिए आप इसका कलर बहुत अच्छा आ जाएगा एक चॉकलेट का। तो बस इसे अच्छे से एक मिक्स दें और फॉइल पेपर से इसे ऊपर से रैप करें। उसके बाद हम नौ से दस घंटे के लिए फ्रिज में इसे छोड़ देंगे डीप फ्रिज पे। आप डीप फ्रिज में इसे रख दें नौ से दस घंटे के लिए। ये आठ घंटे में ही रेडी हो जाता है, बट एक डेढ़ घंटा आप एक्स्ट्रा दे ही सकते हैं, तो इसलिए मैंने दस घंटा कहा है।
तो ये देखिए आइसक्रीम को मैंने निकाला है, निका पाँच मिनट पहले निकाल लिया था मैंने ताकि थोड़ा मेल्ट हो सके और मैं सर्व करके दिखा सकूँ आपको। तो देखिए ये बिल्कुल अच्छी तरीके से जम गया था। तो बस चलिए सर्व करके दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे आइसक्रीम को कट करना स्टार्ट कर दिया है और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से जम गया है। तो बस इसे फटाफट कट कर ले जल्दी जल्दी से और इसे मैं दिखा देती हूँ कि कितने अच्छे तरीके से इसका अंदर का टेक्सचर भी हुआ है। तो देखिए मैं इसे दिखा देती हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं इसका अंदर का टेक्सचर कितना अच्छा हुआ है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जी मेल्ट किया हुआ चॉकलेट। मैंने यहाँ पे मेल्ट कर लिया है चॉकलेट को। अगर आप पूरा चॉकलेट नहीं देना चाहते हैं तो आप हर्षी का सिरप भी यूज़ कर सकते हैं चॉकलेट के साथ साथ। तो बस इसके ऊपर ऐड कर दे वो मेल्ट किया हुआ चॉकलेट। और देखिए मैं यहाँ पे ऐड करके दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना यमी, कितना टेस्टी लग रहा है देखने के बाद। अब हम इसमें ऐड करेंगे कोई सा भी चॉकलेट आप ले लें जो आपके पास हो, वो चॉकलेट को थोड़ा सा हम ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे या फिर आपके पास चोको चिप्स हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक like, comment, share and subscribe करना ना भूलें। और आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।